दिल्ली में बड़ी खबर दिल्ली से आ रही है, श्रमिकों को मिलेगी अब फ्री बस यात्रा की सौगात। जानिए केजरीवाल सरकार की क्या है बड़ी योजना। दिल्ली गवर्नमेंट महिलाओं की तरह अब दिल्ली में पंजीकृत लाखों निर्माण श्रमिकों को DTC की बसों में फ्री सफर का तोहफा देने वाली है। इस संबंध में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने श्रम विभाग को DTC से बात करके इसके संभावनाओं को तलाशने का आदेश दे दिया है। यदि संभव हुआ तो दिल्ली सरकार अब बस पास के बदले DTC में एक तय शुल्क का भुगतान लेगी, ताकि उसे भी आर्थिक हानि न हो। सीएम अरविंद केजरीवाल ने अधिकारियों को हर एक श्रमिक को मुफ्त बस पास उपलब्ध कराने की संभावना तलाशने का आदेश जारी किया है। उन्होंने अधिकारियों से DTC के साथ बात करने के लिए कहा है कि क्या सरकार श्रमिकों की ओर से बसों के पास के लिए कुछ शुल्क का भुगतान कर पाएगी, इससे वे बसों में मुफ्त यात्रा कर पाएंगे। ऐसा करने से DTC राजस्व भी अर्जित करेगा, श्रमिकों को मुफ्त बस का पास मिलेगा। इन पंजीकृत श्रमिकों को अपना बस पास लेने के लिए हम तैयार कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से श्रमिक पेश योजनाओं के बारे में नहीं जानते हैं। वकीलों की तरह श्रमिकों को भी ग्रुप ऑफ लाइफ इंश्योरेंस की सुविधा अब केजरीवाल सरकार देने वाली है। सीएम ने विभाग को इसका आकलन करने के लिए कहा है। बुधवार को श्रम विभाग के साथ बैठक में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिशा निर्देश देते हुए कहा कि श्रम विभाग धनराशि का सकारात्मक और प्रभावी इस्तेमाल करे ताकि पंजीकृत सभी श्रमिकों को इसका लाभ मिल सके। तो दोस्तों, इस पर आपकी अपनी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब। धन्यवाद।